Hey everyone, welcome back, welcome to another video on AWS series और इस वीडियो को हम continue करने वाले जहां पर हमने pre-signed URLs के बारे में बात की थी तो पिछली वीडियो में हमने देखा था that pre-signed URLs get object के लिए हम किस तरह से बना जाकते हैं तो ये private buckets के लिए बनते हैं So if you don't remember तो एक recap देता हूं मैं तो हमने एक function बना था get object url जिसके अंदर हमने एक get object के command बनाई थी और उसके बाद हमने उसका signed URL generate किया था And signed URL हमने generate करने के लिए क्या यूज किया था एक node.js करके हमने एक user बना था उसकी keys को हमने use किया था तो अगर मैं यहां पर S3 में जाता हूं तो pre-signed URL की जरूरत हमें कपड़ती है जब हम private buckets के साथ work करते है तो हमारी उस private bucket का नाम के this is our private bucket तो इस बार बात करते है put object कैसे काम करते है लेकिन उससे पहले हमें यह जानना जरूरी है इसका application के है इसका real world में use क्या होता है तो see यह बहुत important है यह चीज़ बहुत easy है very easy to understand लेकिन बहुत important और इस चीज़ के बारे में कोई बात नहीं करता तो बहुत मजा आने वारा है so let's see let us say that यह तुम्हारा एक application है तो यह क्या है यह ना मेरा एक application है तो let it be like जैसे react में बना है या तो react में हो सकता है application है which is running अब हमें क्या करना है let us say that यह क्या है यह एक you know कुछ भी एक facebook लगा लेते है तो let us say that this is a facebook तो यह ना एक facebook है okay so this is facebook and हम क्या कर सकते है हम facebook के उपर जो यह हमारी facebook है हम इसके उपर क्या कर सकते है हम इसके उपर videos को upload कर सकते हम इसके उपर photos को upload कर सकते आजा user बात करो मैं आजा डबलापर बात नहीं कर रहा अगर मैं facebook को use करता हूँ तो मैं उसके उपर कुछ भी upload कर सकता हूँ ठीक है तो हम भी अपने user को एक button देंगे हम अपने button को बोलेंगे that letter say यह एक button है इसके उपर लिखाओगा that upload video ठीक है तो user को हमने एक button दे दिया upload video का ठीक है तो हम small कर लेते है तो basically work कैसे करेगा तो यानि कि जब तुम इसके उपर upload के उपर user जब भी click करेगा तो हम उसको बोलेंगे ठीक है अपनी वीडियो को select करो अड़ उसके बाद हम क्या करते है अगर हमारे पास S3 ना होता pre-signed URLs नहीं होते ठीक है अभी के लिए एक बार के लिए AWS से बहार आजाते है तो standard method क्या होता कि मेरा जो server है ठीक है तो यह कै यह मेरा एक server है तो let us say that यह जो server है यह कहां चल रहा है पर upload करते correct upload करते and हो सकता हम अपने server पर एक folder बना के इस video को रख लेते correct यह करते okay क्या यह अच्छा architecture है बिल्कुल भी नहीं क्यों? because जब video upload हो रही है तो यह video बहुत लंबी हो सकते right let us say that यह particular video ठीक है let us say that यह particular video जो user upload कर रहा है न वो 2GB की है okay तो जब वो 2GB की video upload करेगा और वो video तुम्हारे server की memory में आएगी and देखो जब तुम किसी जब तुम server की बात करते हैं तो तुम्हारे पास बहुत सारे users हो सकते है अगर हर user ने 2-2GB की video upload कर दी तो यह तो तुम्हारे server की cost बहुत जादा increase हो जाएगी यह फिर क्या होगा तुम्हारा server crash कर जाएगा तो यह एक अच्छा architecture बिलकुल भी नहीं है ठीक है तो हो सकता है हम इसको थोड़ा सा change करते है अच्छा architecture को हो सकता है मैं क्या करता है उस video को कहाँ upload कर दूँगा S3 के उपर ठीक है storage वाला part तो sort out कर दिया S3 ने लेकिन there is still a problem कैसे बिकाज जब वो video upload हो रही है जब तक वो video S3 तक नहीं जाती तब तक तुम्हारे server को वो load bear करना पड़ेगा और इससे क्या होगा तुम्हारा server crash कर सकता है तो देखो and and okay तो यह तो server के बात होई ठीक है and अगर तुम lambdas के साथ work कर रहे हो अगर तुम serverless के साथ work कर रहे हो तो यह वाला architecture तो possible नहीं है क्यों? विकाज उसके पास storage ही नहीं होती तो इस problem को कैसे solve करे मतलब मुझे अपने S3 के अंदर कुछ upload करना है लेकिन मेरे server के पास उतनी जगह नहीं है उतनी memory नहीं है उतनी bandwidth नहीं है कि वो अपने पास upload करके फिर S3 के पास भीज पाए तो क्या हम यह direct यह जो चीज है यह जो हम यहाँ पर basically हम क्या कर रहे है हम अभी तक इस particular video को ना directly upload करने का try कर रहे है क्या कुछ ऐसी चीज नहीं है कि मैं इसको directly यहाँ upload कर पाऊ समझे तो यही इसका एक solution बनता है कि इस particular video को मैं direct अपने server के through ना करके मैं इसको direct upload कर दूँ वो तो ठीक है लेकिन इसमें problem है right problem कि है that मेरी bucket में फिर तो कोई भी upload कर पाएगा because सारा जो code है जितना भी हमारा authentication, authorization, checking जो भी हमारा part है वो सारा इस server के अंदर है तो अगर मैंने user को बोला कि direct यहाँ पर upload कर दो तो यह तो फिर गडबड वाली बात हो जाएगी ना तो यह तो फिर मतलब हमने direct access दे दिया and secondly कैसे upload करना है वो हमारे user को कैसे पता लगेगा जैसे for example हो सकता है that मुझे इस video को upload करवाना है मेरे पास एक slash uploads slash videos का एक folder होगा and उसके अंदर मैं के चाहता हूँ that इस file का नाम बने let us say that जो भी है user है let us say user puse है तो puse123.mp4 तो मैं चाहता हूँ कि इस particular path के उपर upload हो तो मैं कैसे track करो मैं कैसे अपने user को बता हूँ कि कहां upload करना है ठीक है पहला answer mind में या रहा होगा कि ठीक है हम इस upload button के उपर functionality लगा देंगे but remember तुम अपने front end से AWS को directly call नहीं कर सकते कर सकते हो but उससे क्या होगा तुम अपने जो secret keys and access keys दे उसको expose कर दोगे right so this is not a good thing तो इस चीज को solve करने के लिए we have something known as that is put object resigned URLs okay इसका मतलब समाझते है इसमें flow क्या होगा हम क्या करेंगे हम पहले अपने user को बोलेंगे ठीक आप यह चीज़ दियान से समाझते है बहुत interesting चीज़ है हम अपने user को बोलेंगे एक नव वीडियो सेलेक्ट करो user ने वीडियो सेलेक्ट कर ली ठीक है हम इस video का नव कुछ data अपने backend को सेंट करेंगे कुछ data मतलब video सेंट नहीं करेंगे video का metadata सेंट करेंगे मतलब इस video का size के है okay इस video का type के है MP4 है या फिर क्या MOV फाइल है इस video फाइल का name के and कौन सा user है जो इसको upload कर रहा है ठीक है तो हमने क्या क्या हमने बस यह data सेंट किया video सेंट नहीं की सुफ यह data सेंट किया हमारा backend देखेगा ताट अच्छा यह user है यह video है यह वगरा वगरा जो भी उसको authorization करना authentication करना वो करेगा उसके बाद वो क्या करेगा वो ना एक signed URL हमें send करेगा ठीक है यह जो signed URL होगा ठीक है हमारे पास एक URL आएगा signed URL जिसको हम कहते है इस signed URL के अंदर हमारा जो server है ना वो बोलेगा that कि ना यार एक signed URL बनाओ ठीक है हम बोलेगा signed URL बनाओ जिसकी location होगी ठीक है जिसकी location होगी letter से यह वाली location देखो मैं क्या कर रहा हूँ मैं इन चीजों को यहीं पर डालाँ ठीक है तो उसको दिहां से देखना तो मैंने बोलेगा signed URL बनाओ जिसकी location होगी यह ठीक है, जो सिरफ और सिरफ क्या कर सकता है, जो सिरफ और सिरफ MP4 file को choose कर सकता है ठीक है, जिसके उपर मतलब जो उसका मतलब you know, and this is valid for so let us say this is valid for next, let us say 10, let us say 1 minute ठीक है, तो मैंने क्या किया, मैंने एक signed URL बनाया, जिसके अंदर ये properties है, and वो URL मैंने अपने frontend को send कर दिया, ठीक है हमारे पास है, अब क्या आगया, हमारे पास ना कुछ ऐसा है कि URL आएगा, https colon colon, and हमारी जो भी bucket का नेम होगा, dot s3, dot something something, उसके बाद कुछ token वेगरा, ऐसा कुछ है कि URL हमारे पास return हो के आजाएगा, अब हमें क्या करना है, हमें ये particular वीडियो, इस particular URL के उपर upload करनी है, हमारे server के उपर upload नहीं करनी, हमें इस particular URL के उपर upload करनी है, मतलब कि, ये particular वीडियो, directly हमारे s3 के अंदर upload हो जाएगी, and कि location के उपर upload होगी, जो भी हमने उसके, you know, जब हमने signed URL बना था, जो भी हमने वहाँ पर प्रॉपटेज दी थी, वहाँ पर वो अप्लोड हो जाएगी and कितनी देर के लिए सिर्फ और सिर्फ 1 मिनिट के लिए यानि कि 1 मिनिट के बाद यह URL नहीं चलेगा तो technically user ने directly हमारे server के उपर not server के उपर, directly हमारे S3 के उपर अप्लोड कर दिया लेकिन उसके उपर control किसका रहा हमारे server का कि कहाँ जानी चाहिए क्या उसका type है वेगरा अगर तुमने यहाँ पर type specify कर दिया MP4 तो अगर user कुछ और वीडियो अप्लोड करने का try करेगा तो उसके पास error आ जाएगा यह particular URL सिर्फ और सिर्फ एक बार ही चलेगा एक बार अगर इसके उपर upload हो गया उसके बाद यह URL नहीं चलेगा प्रैक्टिकली करें करते हैं अभी यहां पर हमें कुछ upload करना है यह क्या है यह प्राइवेट ilike ठीक है घ्ली अगर यह दो कारूंगा मैं यहां पर हमारे code में वापेस आउंगा ठीक है तो मैं यहां पर एक function बनांगा ए same function put object ऑगे put object ठीक है इसके उपर हम क्या करेंगे हम basically कुछ parameters देंगे ठीक है कुछ parameters तो वो हम भाद में देखते हैं और यहां से हमें import करना है put object URL okay put object command put object command okay तो हम एक command पहले वो बनाते है that const command okay command equals new put object command ठीक है उसके बाद same parameters कौन सी bucket है हमारे पास यह वाली bucket है जो हमारी private bucket है ठीक है उसके बाद वो पूछ रहा है that key कै key मतलब कहाँ पे store करना है उसको देखो मैं क्या बोलूँगा मैं यहां पर एक special folder बनाऊंगा that you know users देखो मैं देखो हमारी bucket के अंदर ऐसा कुछ exist भी नहीं करता ठीक है तो एक काम करते है इसको uploads ले ले लेते है slash uploads slash user uploads ठीक है तो मैं आपर कुछ भी नाम दे रहो slash उसके बाद let us say that user हमें क्या देगा एक file name देगा ठीक है user हमें क्या देगा एक file name उसके बाद जो भी user की file name उसके बाद content type ठीक है तो हम क्या करेंगे हम यहाँ पर लेंगे content type तो content type क्या ओगा वो भी हमें user ही देगा तो हम यहाँ पर ले देखे content type तो किस तरीका का content type है जो तुम upload करने का try करेंगे ठीक है हमारी command बन गई उसके बाद हम क्या बोलेंगे हम बोलेंगे const url equals await get signed url ठीक है इसके अंदर हम हम अपना s3 client पास कर देंगे ठीक है और हम क्या करेंगे हम अपने command को पास कर देंगे और हम बोसकते हैं कि expires ठीक है expires in letter say अगर मैं क्या ये part done है बिल्कुल done है अब एक काम करते हैं हम अपना postman open कर लेते हैं साथ में ठीक है तो थोड़ा time बचेगा तो meanwhile मेरा postman open हो रहा है okay so yeah so मेरा postman भी open हो चुका है तो देखना अब क्या करेंगे let us say that मेरी जो local files है ना वहां पर हमारे पास एक file है तो मैं यहां से एक file ले लेता हूँ तो ये एक हमारे पास ना download dot jpeg file है okay तो ये file basically क्या है ये मैंने एक meme बना आता ठीक है so you can read this meme तो हमें इस particular चीज को upload करना है let us say that मुझे इस particular चीज को अब मैं एक user हूँ मुझे अपने stream में upload करना है ठीक है तो सबसे पहले काम क्या होगा हम बोलेंगे that मुझे एक क्या करना है इसको छोड़ देते हैं तो यहां पर मैं लिखूंगा that console.log okay URL for uploading ठीक है तो हम ये क्या करना है हम बोलेंगे await put object ठीक है हम बोलेंगे put object ठीक है file name देखो मेरी file का वैसे name क्या है download.jpeg तो मुझे लेकिन download नहीं रखना है let us say server कहता है that इसको मैं रखूंगा image ठीक है मतलब इसको कुछ unique name देते हैं तो इसको मैं दूँगा image उसके बाद मैं यहां पर बोल सकता हूँ date.now okay तो यह हम एक number देगा और उसके बाद .jpeg ठीक है uncontent type क्या होगा image slash jpeg done ठीक है तो अब अगर मैं इसको call करूँगा ठीक है अब मैं इस function को call करता हूँ तो मैं यहां पर लिखूँगा node s3 index.js enter तो जैसे मैंने enter किया मेरे पास एक url बना ठीक है इस url को copy करते है अब हमें क्या करना है हमें अपने postman पर जाना है हमें इस url के उपर एक put request करना है यह देखो यह url अगर तुम इस url को ध्यान से देखोगे तो यह url कुछ s3 का url है जिसके अदर कुछ tokens है और इसकी id के put object ठीक है इसके उपर put request करना है और उसके बाद हम क्या करेंगे हम इसकी body के अंदर हम क्या डालेंगे binary और हम यहाँ पर क्या कर सकते है select file select file करते है यह वाली file को select कर लेते है तो यह file क्या थी तो यह file थी download.jpeg मैंने किया open ठीक है अभी मैंने upload नहीं किया मैंने अभी send नहीं किया अगर मैं इसको refresh करता हूँ हमारी bucket में कुछ भी नहीं है file का real name किया download.jpeg मैंने किया send wait करते हैं हो गया बापेस आते हैं यहाँ पर refresh करते हमारे पास एक slash बना उसके अंदर एक uploads बना uploads के अंदर एक user uploads बना ठीक है and user uploads के अंदर एक image day.now.jpeg अच्छा अब इसको retrieve कैसे करें यहना because अगर मैं इसको वैसे open करने का try करूंगा तो क्या यह image खुलेगी नहीं खुलेगी क्यों private bucket है इसके लिए क्या करना होगा इसकी key को हम copy कर लेते इसके लिए एक signed URL बनाते है ठीक है तो अब हम क्या करेंगे इसको comment out कर देंगे इसको uncomment करेंगे and हम अपनी key को यहाँ पे paste कर देते है ठीक है दुबारा से यह बनाते है हमारे पास एक signed URL आया for viewing this thing तो इसको हम करेंगे incognito save and हमारी जो file है वो खुल गई तो यह क्या हुआ दुबारा समझता है क्या हुआ देखे हमारे architecture को देखो हमने अपने हमने server को बोला that मुझे एक signed URL चाहिए ठीक है server ने मुझे एक signed URL दे दिया signed URL आ गया हमने क्या किया इसके उपर put request किया put request करने से क्या हुआ वो चीज़ वहाँ पर upload हो गई that is it यह तो हमने किया तो इससे क्या हुआ मेरे server को न उस file को handle नहीं करना पड़ा उस file को upload करना bandwidth को handle करना किसने क्या S3 ने and guess what इसकी cost क्या आई 0 because upload करने की कोई cost नहीं लेता S3 हमसे कोई bandwidth की cost नहीं लेता which is cool अब यहाँ पर एक चीज़ what I want to tell you that अगर तुम्हें इस particular bucket पर आते हो तो यह slash से क्यों start हो रहा है because हमने यहाँ पर जब upload किया था तो हमने वहाँ पर slash लगा था right so if you see that हमने यहाँ पर एक slash लगाया था तो इसको हटा देते हैं तो मेरे पास और भी काफी files है यहाँ पर तो एक video file के साथ test करते हैं तो एक काम करते हैं कुछ मतलब you know कुछ बड़ी file ले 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 लेते हैं तो documents के अंदर I have this you know YouTube की videos है तो कौन से video ले मतलब जो easy हो जादा बड़ी भी ना हो तो एक काम करते है Node.js के अंदर से कोई not Node.js से काम करते है HTML.CSS में से यह वाली file ले करते हैं तो इस file का अगर हम type देखेंगे तो इस file का type है MP4 ठीक है तो याने कि मुझे क्या करना है मुझे यहां पर बनाना है यह होगा वीडियो ठीक है वीडियो का type देखते है पहले क्या होता है MP4 content type क्या होता है तो यह होता है video slash mp4 तो video slash mp4 ठीक है इसका हम नाम रखेंगे that video something something dot mp4 ठीक है तो पहले URL अप्लोड generate करते है तो मैंने enter किया मेरा URL बन गया which is good तो इसको हम कर लेते है copy और यहां पर मैं इसको करूँगा paste ओके और यहां पर हम अपनी select file करते है documents के अंदर html तो यह वाली file ले ले लेते है which is of 69 mb open and हमने इसको किया send तो अब यह क्या हो रही है यह file upload हो रही है कौन upload handle कर रहा है यह upload handle कर रहा हमारा s3 which is good and upload हो गई वाप ही चलते है s3 में तो s3 refresh तो अब हमारे पास root पर ही upload का folder बना uploads user uploads and यह हमारी वो video file क्या हो अगर मैं एक और वीडियो का upload करू इसी के उपर send करके देख लेते है and यह upload हो रहा है because this is currently valid तो यह उसी को override कर देगा पहले बाली को ही override कर देगा तो which is okay तो इसको upload होने देते है that is why it is good practice कि तुम्हें वो expiry date रखनी चाहिए because इससे क्या होगा override हो जाएगा right तो refresh करते है तो यह override हो गया ठीक है एक और signed URL generate करते है ठीक है वीडियो के लिए तो दुबारा से इसको generate करते है मेरे पास एक new signed URL आया copy and अब इसके उपर भी paste करके send कर देते है तो वीडियो को upload होने देते है and अगर मैं यहाँ पर आकर refresh करता हू तो you will see that यहाँ पर एक और वीडियो आ जाएगी तो refresh अभी actually क्या है वीडियो 69 MB के तो it takes some time 69 MB को upload होने में तो अभी upload हो रही है so upload हो चुकी है अगर मैं यहाँ पर आकर फिर से refresh करता हू you will see that अब हमारे पास दो वीडियोज है अब इसको view कैसे करना है अगर मुझे इस वीडियो को view करना है तो वो कैसे होगी इसके लिए हमें इसकी एक signed URL बनाने पढ़ेगी view करने के लिए key को copy कर लेते वापस चलते है तो अब हम यहाँ पर क्या करूँगा इसको हम करेंगे comment out इसको हम करेंगे uncomment और यहाँ पर मैं क्या करूँगा मैं अपना जो key है वो दे दूँगा run किया signed URL आया copy किया और उसके बाद incognito में चलते है incognito tab तो यहाँ पर अगर मैं इसको paste करता हूँ enter करता हूँ तो मेरी video यहाँ पर play हो रही है right so you can see that हमारी जो video है वो यहाँ पर चल रही है तो यह एक HTML का course है जो आने वाला है okay तो यह उसका उसकी एक video है so you can see that how you can upload image file, video files here ठीक है तो इसको use करके हम क्या कर सकते है हम signed urls को use करके क्या क्या कर सकते है हम get object कर सकते है put object कर सकते है अब कुछ extra चीज़ है जो हम और कर सकते है देखो तो अब यह तमआरा homework रहने वाला है एक तरह से ठीक है तुम इसको explore करना है for example हमारे पास एक command होती है list objects v2 command okay तो इसका एक version 2 है यह क्या करती है तो ठीक है इसको भी test कर लेते हैं तो मैं यहाँ पर क्या करूंगा एक बार के लिए init function को हम खाली कर देते हैं okay तो मैं यहाँ पर एक async function okay list objects करूंगा ठीक है तो यहाँ पर हम key लेंगे या फिर हम नहीं लेंगे letter say that अब भी के लिए तो मैं यहाँ पर एक command बनाऊंगा command command equals new list objects command v2 तो इसके अंदर पहले हम अपनी bucket ले लेते हैं and key okay मैं अपनी key क्या दूंगा slash ठीक है ठीक है की हमने देदी slash उसके बाद मैं क्या बोलूँगा const result equals await s3 client dot send और हम यह command को send कर देंगे और मैं यहाँ पर console.log करूंगा result को okay तो इसको run करके देखते हैं तो मैं आपर बोलूँगा await and इसको हमने क्या कर दिया run ठीक है अब देखते हैं क्या था है जिसका मतलब यह की है और उसके बाद के यह हमारा e tag है and this is okay उसके बाद हमारे पास यह एक video file है यह एक video file है and that is okay तो basically हम क्या कर सकते देखो मैंने एक चीज़ बोली थी everything is an API call s3 AWS के अंदर everything is an API call तो हमने API call की and मैंने सब कुछ list कर लिया हम object को delete भी यहीं से कर सकते है तो let us say that हमें क्या करना है मुझे मुझे इस particular एक काम करते है ग्राफ के लवाला एक हमारे पास वह है हम मुझे इसको delete करना है ठीक है इस file को delete करना है तो कैसे कर सकते हम तो ठीक है बहुत easy है तो मैं यहाँ पर क्या बोलूँगा that हम directly हम पर कर लेते हैं तो मैं यहाँ पर बोलूँगा const command equals new delete object command ओके तो इसके अदर हमें पहले तो key देना है तो किसको delete करना है तो हमें इस यहाँ पर key देते है ठीक है उसके बाद हमें क्या करना है हमें अपनी bucket ले रहे ना तो यह हमन मैं अपनी buckets में जाता हूँ और मैं refresh करता हूँ you will see that graphical file is gone right तो basically everything is an API call तो हमारे पास क्या होता है हर एक चीज के command अगर तुम यहाँ पर यहाँ से देखो गया हर एक चीज के command तुम एगर bucket create करना है bucket delete करना है किसी object को कहीं से copy करना है paste करना है cut करना है, delete करना है, rename करना है जो भी तुम console से कर सकते हो वो तुम वहाँ से भी कर सकते हो तो this is the power तो तुम dynamically buckets create कर सकते हो delete कर सकते हो उसकी permissions को भी change कर सकते हो but the thing is कि जिसकी भी तुम API keys use कर रहे हो ना sensory client में उसके पास उस particular चीजों की permission होने चीए that is the only thing so काफी चोटा वीडियो था यह बाला तो इसमें हमने देखा put objects कैसे काम करते है so I would say that ठीक है, तुम सासत कोड करो ठीक है, I would highly highly recommend कि तुम सासत कोड करो and इसके ओपर LinkedIn post and Twitter post is kambalshari ठीक है, so please, please, please एक Twitter post and LinkedIn post डालो, ठीक है this is going to benefit you मैं बार-बार इसको repeat कर रहा हूँ and one more thing I was planning की एक live करते है एक live session करते है YouTube के ओपर related to AWS अगर तुमारे कोई भी doubts होंगे so, इस Friday को that is मतलब अभी अभी वेनज है तो I was thinking कि अगर हम Friday को यह कर पा है so, comments में ज़रूर पताना that अगर हम Friday को यह चीज़ करते है so, Friday को like I was planning you know, शाम को अगर हम 7 o'clock एक live session कर सकते है जिसमें तुमारे doubts पूच सकते हो related to AWS and every week we can do that okay so, do tell me in the comments if you want a live session ठीक है so, मिलते हैं आपको next video में until then, bye-bye take care